हेलो गाइस, गुड मॉर्निंग, कैसे हो आप सब? आई थिंक सब कुछ बढ़िया होगा। क्लास नाइन के लिए हम लोग Congruence Of Triangles पर हैं। Rs aggarwal के बुक से एक्सरसाइज नाइन बी का सॉल्यूशन चल रहा है। नाइन बी में आपको इनइक्वलिटी का यूज करके क्वेश्चन को सॉल्व करना है। तो अभी क्वेश्चन नंबर सिक्स को सॉल्व करने वाले हैं। बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है, ठीक है, और बहुत मजा आएगा सॉल्व करके। यहाँ पे डाउट भी बहुत सारा क्लियर होगा। फर्स्ट टाइम चैनल को देख रहे हो तो सब्सक्राइब जरूर कर लेना, क्योंकि क्लास नाइन का डेडिकेटेड चैनल है। क्लास नाइन के सारे के सारे कंसेप्ट यहाँ पे मिल जाएंगे, ठीक है। ऐसा कोई भी कंसेप्ट नहीं है जो आप ढूंढो तो मिले नहीं, और बाकी सबको मैं अपडेट कर रहा हूँ। चलिए क्वेश्चन शुरू करें। क्वेश्चन नंबर सिक्स, सब्सक्राइब वाला बटन हटा देता हूँ, आपने सब्सक्राइब कर लेना, ठीक है, मैंने इसलिए लगाया। चलो अभी क्वेश्चन नंबर सिक्स की बात करें, ठीक है। A B and C D are respectively the smallest and the largest side of the quadrilateral of a quadrilateral A B C D, ठीक है। ये क्वाड्रिलेटरल है ए बी सी डी, इसमें क्या कहा जा रहा है कि A B and C D are respectively the smallest and the largest, मतलब क्या कि ए बी सबसे छोटा साइड है, ठीक है, और सी डी, ये सी डी सबसे बड़ा साइड है, सी डी सबसे बड़ा साइड है, ठीक। ये बात समझ में आ रही है। तो आपको प्रूफ करना है कि एंगल ए, एंगल ए, अ, बड़ा है एंगल सी से, इस एंगल की बात हो रही है, एंगल ए और एंगल सी की बात हो रही है। फिर आपको प्रूफ करना है कि एंगल बी बड़ा है एंगल डी से, एंगल बी बड़ा है एंगल डी से। तो एक बार में कोई एक ही चीज प्रूफ होगा और उसके लिए आपको कंस्ट्रक्शन करना पड़ेगा, ठीक है। कंस्ट्रक्शन क्यों करना पड़ेगा इस बात को पहले जानो। एक मिनट, एक मिनट भाई, कंस्ट्रक्शन क्यों करना पड़ेगा इस बात को जानो। आप जो देख रहे हो भाई, आप क्या देख रहे हो, आपको एंगल ए की बात करनी है। अब मैंने जो पढ़ा इनइक्वलिटी, छोटा और बड़ा का कंसेप्ट जो मैंने पढ़ा है वो मैंने कहाँ पे पढ़ा है, मैंने ट्रायंगल में पढ़ा है। इनइक्वलिटी ट्रायंगल में होता है। हम क्या पढ़े, congruence of a triangle, inequality in a triangle, लेकिन यहाँ पे ट्रायंगल तो है ही नहीं, यहाँ पे तो आपका क्वाड्रिलेटरल है। तो कंस्ट्रक्ट करके आपको एक ट्रायंगल बनाना पड़ेगा, ठीक है। तो गौर से देखो कि अगर मैं ऐसे कंस्ट्रक्ट करूं, अगर मैं यहाँ से कंस्ट्रक्ट करता हूं, इस, इस पॉइंट को मैं सी से मिला दूं अगर, ठीक है, तो प्रॉब्लम क्या हुआ, प्रॉब्लम ये हुआ कि अभी अगर मैं इस ट्रायंगल में, अगर मैं ट्रायंगल ए बी सी में जाता हूं तो ना ही मुझे पूरा एंगल ए मिल पाएगा, ना ही पूरा एंगल सी मिल पाएगा, क्योंकि ये तो छोटा सा एंगल है, एंगल सी पूरा था, लेकिन अभी जो इस ट्रायंगल में आ रहा है वो एंगल सी का छोटा सा पार्ट ही आ रहा है। बात समझ में आ रही है ना? तो मेरे को क्या करना पड़ेगा, इनइक्वलिटी का यूज मेरे को इस ट्रायंगल में भी करना पड़ेगा और इस ट्रायंगल में भी इनइक्वलिटी का यूज करना पड़ेगा। हम क्या कोशिश करेंगे कि इन दोनों ही ट्रायंगल से हम एंगल ए का छोटा सा पार्ट इधर से और कुछ पार्ट इधर से, दोनों को ऐड करके एंगल ए पूरा कर लें, और इस ट्रायंगल में फिर इधर से एंगल सी का थोड़ा सा पार्ट और एंगल सी का बाकी पार्ट को ऐड करके हम एंगल सी पूरा कर लें। बात समझ में आ रही है? बात को सुनते रहना, समझते रहना। तो अभी, अ, शुरू करते हैं सोच समझ के, ठीक है। पहले तो आप, अ, चलो भाई इस ट्रायंगल में चलते हैं। बात समझ में आ गई ना क्या करना है? पहले प्लानिंग करके ही हम लोग क्वेश्चन सॉल्व करें, बहुत अच्छा लगेगा। सबसे पहले आपने कंस्ट्रक्ट करना है, ठीक है। सॉल्यूशन में आपको कंस्ट्रक्ट करना है, कंस्ट्रक्ट में क्या लिखोगे, कंस्ट्रक्शन में क्या लिखोगे, आप लिखोगे ज्वाइन ए सी। क्या लिखोगे, ज्वाइन ए सी। आपने ए सी को ज्वाइन कर दिया, ठीक। अभी ए सी को ज्वाइन कर दिया तो आप चले जाओ इन ट्रायंगल ए बी सी में आ जाओ, ठीक है। आप ट्रायंगल ए बी सी में आ जाओ। तो ए बी सी में जाने के बाद आपके जो दो साइड है उसको देखो, ठीक है। जो दो साइड है, ये जो मैंने कंस्ट्रक्ट किया उसको छोड़ के, जो जिसको कंस्ट्रक्ट किया उसको छोड़ के बाकी दो साइड को देखना है, ठीक है। तो ए बी और बी सी की बात करनी है, किसकी बात करनी है, ए बी और बी सी की। तो एक बात बताओ, मैंने क्या अभी क्या लिखा हुआ है कि ए बी सबसे छोटा साइड है, तो जो सबसे छोटा है वो सच में सबसे छोटा है, मतलब ए बी सबसे छोटा है, मतलब ए बी बी सी से भी छोटा होगा, मतलब ये होगा कि बी सी बड़ा है, बी सी बड़ा है, बी सी बड़ा है ए बी से। ये तो बात क्लियर हो गया। क्यों? क्योंकि ए बी सबसे छोटा है तो बाकी सबसे बड़ा ही होगा, तो बी सी ए बी से बड़ा है, ठीक है। अब हमारा जो इनइक्वलिटी का कंसेप्ट कहता है कि भाई जो साइड बड़ा है उस साइड का अपोजिट एंगल भी बड़ा होगा, जो साइड बड़ा है उसका अपोजिट एंगल भी बड़ा होगा और जो छोटा है उसका अपोजिट एंगल छोटा होगा। तो बी सी का अपोजिट एंगल कौन सा बनेगा, देखो बी सी का अपोजिट एंगल ये बनेगा, यहाँ वाला एंगल बनेगा, ठीक है। इस एंगल का नाम क्या लिखा जाए, B A C, B A C बड़ा है ए बी का अपोजिट एंगल। देखो ए बी कौन सा, ये है ए बी, ए बी का अपोजिट एंगल कौन सा बनेगा, बी सी ए या ए सी बी, जो लिख लो ए सी बी लिख देते हैं इसको, या बी सी ए लिख देते हैं, अच्छा लगता है बी सी ए, ठीक। तो हमने यहाँ से इस एंगल को भी मार्क कर लिया और हमने इस एंगल को भी मार्क कर लिया, कर लिया मार्क, अब तो कोई प्रॉब्लम नहीं है। ये दोनों छोटे छोटे पार्ट्स ए और सी के आ चुके हैं, ठीक। इसको मैं इक्वेशन वन कह देता हूं और अब मैं जाता हूं किसमें, इस ट्रायंगल में, ठीक है। इन ट्रायंगल, हम्म, एक मिनट, एक मिनट, हम्म, अब मैं जाता हूं इस ट्रायंगल में, ए सी डी में, इस ट्रायंगल में, ए सी डी, ए सी डी में, ठीक है। अब ए सी डी में आप जा रहे हो तो आपसे एक बात यहाँ पे, जो सी डी साइड आ रहा है वो सी डी साइड इस ट्रायंगल में आ रहा है, ए सी डी में सी डी साइड आ रहा है, और सी डी के बारे में क्या कहा जा रहा है कि सी डी सबसे बड़ा साइड है, स्मॉलेस्ट ए डी था और सी डी सबसे लार्जेस्ट साइड था। तो मैं ऐसे कहूंगा भाई सी डी सबसे बड़ा साइड है, हम्म, सी डी सबसे बड़ा साइड है, तो सी डी सबसे बड़ा है तो सी डी ए डी से भी बड़ा होगा, बिल्कुल, तो सी डी ए डी से भी बड़ा होगा। बात समझ में आई? मेरे को इस ट्रायंगल में दो साइड लेना था, कौन सा साइड जिसको मैंने कंस्ट्रक्ट नहीं किया है, तो मैंने ए डी और डी सी को कंस्ट्रक्ट नहीं किया था, तो मैंने क्या कहा कि सी डी सबसे बड़ा साइड है, मतलब सी डी ए डी से भी बड़ा है, कर दिया। अब इनइक्वलिटी क्या कहता है कि सी डी के सामने वाला एंगल बड़ा होगा क्योंकि सी डी बड़ा है, तो सी डी, जैसे घर में जो लोग बड़े होते हैं उनकी शादी पहले होती है, ठीक है, और उनकी पत्नी बड़ी होती है, वही बात है। तो सी डी, सी डी के सामने वाला एंगल कौन सा आ रहा है, ये एंगल आ रहा है, ठीक है। क्या नाम लिया जाए इसको, इसका नाम दिया जाए, अ, सी ए डी, Angle C A D greater than A D. देखो ए डी के सामने कौन सा एंगल आ रहा है, ए डी के सामने आ रहा है ए सी डी, तो यहाँ से ए सी डी लिख के इसको इक्वेशन सेकेंड लिखते हैं। और अब मेरे को पता चल गया कि अच्छा ये बात है, आपने इस एंगल को और इस एंगल को भी यहाँ पे शो कर दिया, ठीक है। अब एक काम कर लो कि जब आपने इस एंगल को और इस एंगल को शो कर दिया तो इस दोनों को ऐड कर दो, ये पूरा एंगल मिल जाएगा। हम्म, तो ये एंगल देखो बी ए सी मतलब ये वाला एंगल और सी डी मतलब ये वाला एंगल, इस दोनों को हम लोग हम लोग को ऐड करना है। तो इसको ऐड करने के लिए क्या करेंगे, इक्वेशन वन और इक्वेशन टू को ऐड करेंगे। इसलिए ऐड करेंगे क्योंकि साइन ऑफ इनइक्वलिटी भी सेम है, यहाँ भी साइन है ग्रेटर देन का और यहाँ भी साइन है ग्रेटर देन का, तो ये साइन ऑफ इनइक्वलिटी सही है हमारा, तो उसको ऐड कर सकते हैं। From equation one plus two, आप इस दोनों को ऐड कर दो, हम ऐड कर सकते हैं। यूक्लिड का जो क्या कहते हैं वो यूक्लिड का जो एक्सियम्स था उसमें भी ये कहा गया है कि आप ऐड कर सकते हैं। तो लेफ्ट में लेफ्ट ऐड होगा, मतलब B A C plus C A D, जो साइन ऑफ इनइक्वलिटी सेम है, सेम है तो ऐसे लिखेंगे। फिर लिखेंगे B C A, B C A plus A C D. अब गौर से तुम देखो तो पता चलेगा कि B A C plus C A D, B A C C A D मतलब ये पूरा एंगल ए बन रहा है, ये पूरा angle A greater than B C A, B C A यहाँ वाला एंगल और ए सी डी यहाँ वाला एंगल, मतलब ये पूरा एंगल सी बन रहा है, पूरा एंगल सी। पहला चीज आपका प्रूफ हो गया, ये प्रूफ हो गया। अब यहाँ पे शो करना है आपको कि ये जो बी है ये डी से बड़ा है, तो अभी मैं इसको मिटाऊंगा क्योंकि यहाँ पे कंस्ट्रक्शन थोड़ा सा अलग तरीके से करना पड़ेगा, ठीक है। चलो इसको मिटा दिया जाए, ठीक है। हम्म हम्म अभी बात को समझो। अब फिर कौन सा बी और डी की बात हो रही है, तो भाई बी और डी, बी और डी की बात हो रही है, तो एक बात समझो कि बी और डी किसी ट्रायंगल का पार्ट तो नहीं है, एंगल बी और एंगल डी किसी ट्रायंगल का पार्ट नहीं है, और ये दोनों एक ही ट्रायंगल का पार्ट होना भी चाहिए, तो एक ट्रायंगल का पार्ट तो हो नहीं सकता था। तो मैंने क्या किया, यहाँ से कंस्ट्रक्ट किया ऐसे, और मैंने कहा कि देखो ये दो ट्रायंगल्स बन रहे हैं, ये दो ट्रायंगल्स बन रहे हैं, एक ट्रायंगल ये वाला बन रहा है और एक ट्रायंगल ये बन रहा है। इन दोनों ही ट्रायंगल में बी के कुछ कुछ पार्ट्स आ रहे हैं, इन दोनों ही ट्रायंगल में बी के कुछ कुछ पार्ट्स था, जैसे जैसे हमारा वो क्या कहते हैं जम्मू कश्मीर का कुछ पार्ट इंडिया में है और कुछ पार्ट पाकिस्तान में है, है ना। ऐसी बात यहाँ पे है कि एंगल बी का भी कुछ पार्ट इसमें है और कुछ पार्ट इसमें है, फिर एंगल डी का कुछ पार्ट इसमें है और कुछ पार्ट इसमें है। तो मेरे को इन दोनों ही ट्रायंगल्स में इनइक्वलिटी का यूज करना पड़ेगा, ठीक है। और फिर हम जैसे हमने ये प्रोसेस किया उसको ऐड करेंगे तो फिर से ये हो जाएगा। तो शुरू करें, चलिए। <clears throat> पढ़ के मजा आ रहा है, समझ में आ रहा है अच्छे से? चलिए, अगर समझ में आ रहा है तो मेरे को कमेंट करके जरूर बताना, ठीक है। जो भी आपका एक्सपीरियंस हो इस वीडियो को देख के तो बताना, शेयर करना। आ, हम लोग चलते हैं किसमें, इन ट्रायंगल किसमें चलें, A B, A B D में चलते हैं, ए बी डी में। अब ए बी डी में जा रहे हो तो आप इन साइड्स को देखो, जिसको आपने कंस्ट्रक्ट किया उसको छोड़ के बाकी साइड आपके पास में ए बी है और ए डी है। तो आपने क्या कहना है कि भाई ए डी बड़ा होगा, ए डी क्या होगा, बड़ा होगा किससे, ए बी से। क्यों बड़ा होगा, क्योंकि ए बी सबसे छोटा साइड था, ए बी सबसे छोटा साइड था, इसलिए ए बी छोटा है और ए डी बड़ा है। अब आप क्या कहोगे कि सर इनइक्वलिटी क्या कहता है कि अगर ए डी बड़ा है तो ए डी का अपोजिट एंगल भी बड़ा होगा। तो ए डी, ए डी का अपोजिट एंगल ये बन रहा है, यहाँ पे बन रहा है ए बी डी। तो ए बी डी जो है ये बड़ा होगा किससे, angle sorry side A B का। देखो ए बी का अपोजिट एंगल, ए बी, ए बी का अपोजिट एंगल ये बन रहा है यहाँ पे, A D B, A D B, इसको हम इक्वेशन फर्स्ट बोलते हैं, ठीक है। और फिर चलते हैं ट्रायंगल, अ, ए बी डी हो गया। अब इधर में चलो बी सी डी में चलो, B C D, B C D. अब बी सी डी में तुम जा रहे हो तो बी सी डी में तुमने क्या देखा, बी सी डी में तुमने देखा कि डी सी सबसे बड़ा साइड है, सी डी जो है ये लार्जेस्ट साइड है, तो सी डी लार्जेस्ट साइड है तो सी डी किससे बड़ा होगा, सी डी बड़ा होगा बी सी से, क्योंकि मैं, मैं इस ट्रायंगल में जा रहा हूँ भाई, तो इस ट्रायंगल में दो ही साइड है, डी सी और बी सी, इसको तो मैंने कंस्ट्रक्ट किया है। तो डी सी और बी सी के बारे में क्या जानकारी है कि डी सी सबसे बड़ा है तो बी सी छोटा है उससे, तो डी सी बड़ा है और बी सी छोटा है। अब फिर इनइक्वलिटी क्या कहेगा कि भाई, अ, सी डी बड़ा है तो सी डी के सामने वाला एंगल भी बड़ा होगा, तो सी डी, सी डी के सामने वाला एंगल ये वाला एंगल, ये वाला एंगल, क्या नाम दोगे इसका, C B D, C B D बड़ा होगा बी सी, बी सी के सामने कौन सा एंगल बन रहा है, ये वाला एंगल बन रहा है, क्या नाम दोगे, B D C, B D C. इसको इक्वेशन सेकंड बोलते हैं। और क्या करते हैं, दोनों को ऐड करते हैं, from one and two, from one plus two, left में लेफ्ट राइट में राइट, जो कि साइन ऑफ इनइक्वलिटी सेम है तो हम ऐसे ही ऐड करेंगे, angle A B D plus angle C B D, ये जो एक साइन ऑफ इनइक्वलिटी है वही रहेगा। इधर से चलेंगे हम लोग, A D B plus B D C. अब ऐड करो, देखो ए बी डी और सी बी डी, हाँ A B D C B D, देखो तो A B D C B D मतलब ये पूरा angle, angle B greater than, इसको ऐड करो ए डी बी और, अ, बी डी सी, ठीक है, A D B B D C मतलब ये पूरा एंगल डी, ये तो प्रूफ करना था, देखो ये प्रूफ हो चुका है, ठीक है। देखा आपने, मतलब मजा आया क्या, मजा आया, समझ में आ गई बात? मेरे को 12 मिनट लगा इस क्वेश्चन को समझाने में, लेकिन I hope कि ये 12 मिनट आपके लिए बहुत ज़्यादा कारगर होगा, ठीक है। और आपने इस चीज़ को समझा होगा कि कहाँ पे कंस्ट्रक्शन करना है, क्या करना है, कितना करना है, कैसे करना है, क्यों करना है, ठीक है। और जब तक हम मैथमेटिक्स में इन बातों को नहीं जानेंगे मेरे भाई, तो सिर्फ आप, आप, आप सॉल्यूशन देख के छापने के अलावा और कोई काम नहीं कर सकते हो, ठीक है। आपके क्लास में टीचर बोर्ड पे लिख देते होंगे, आप उसको छाप लेते होंगे, कभी आपने पूछा नहीं कि सर हम कंस्ट्रक्शन ऐसा क्यों कर रहे हैं, ठीक है, हम दोनों ही ट्रायंगल में क्यों जा रहे हैं। आज मैंने इस वीडियो में आपको हर एक चीज बताया कि कैसा, अ, कंस्ट्रक्शन होना चाहिए और वो कंस्ट्रक्शन किस काम के लिए हम लोग कर रहे हैं, ये पता होना चाहिए। तो ये क्वेश्चन सिक्स, अ, क्वेश्चन सिक्स खत्म होता है। क्वेश्चन सेवन, अ, क्वेश्चन सेवन देखेंगे नेक्स्ट वीडियो में, नेक्स्ट वीडियो का इंतजार करना। और नाइन बी के सारे के सारे, ठीक है, जितने भी क्वेश्चंस हैं उन सबका सॉल्यूशन हो चुका है। आप नाइन बी के वीडियो के डिस्क्रिप्शन में चेक कर लेना, आपको मिल जाएगा। मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में, तब तक बाय एंड टेक केयर।